हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीसरा और आखिरी वनडे मैच, माफ़ कीजिएगा टी ट्वेंटी मैच आज खेला जाने वाला है और काफ़ी मतलब यहाँ पे चेंजेस होने के चांसेस है। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे वो चार ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम्स जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। दोस्तों अगर आप सोचते हैं कि मेरे प्रेडिक्शन अच्छे नहीं जा रहे तो दोस्तों कल के मेरा एक वीडियो जाके देख सकते हैं। आठ प्लेयर मेरे ड्रीम टीम में है, यानी मेरे प्रेडिक्शन अच्छे जा रहे हैं दोस्तों, ज़रूर आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों भारत और अफ्रीका के बीच के मैच पर क्लिक कर लेते हैं। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे आपको क्रिएटर टीम का जो ऑप्शन मिलता है उस पर क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी चार टीमें बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको दिखाऊंगा my team पर जाके। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं दोस्तों, ज़रूर कर लीजिए, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। साथ ही साथ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पे प्रेस भी कर लीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके और पहली टीम को एडिट करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको यहाँ पे काफ़ी चांसेस है क्विंटन डिकॉक तो खेलने वाले हैं, इसके साथ साथ ऋषभ पंत, जी हाँ दोस्तों ऋषभ पंत भी इस टीम में रहेंगे और साथ ही साथ मुझे लगता है ओपनिंग के लिए आ सकते हैं। इसका इसकी वजह आगे आपको बताऊंगा। यहाँ पे हंड्रेड क्लासन के भी मुझे चांसेस लग रहे हैं क्योंकि अफ्रीका ऑलरेडी सीरीज़ हार चुके हैं तो उनके भी चांसेस मुझे लग रहे हैं खेलने के। लेकिन फिलहाल मैं क्विंटन डिकॉक और ऋषभ पंत के साथ ही जाऊंगा, बाकी किसी और के साथ कीपिंग में अभी फ़िलहाल तो नहीं जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे रोहित शर्मा रहेंगे, सूर्य कुमार यादव रहेंगे और डेविड मिलर रहेंगे। तो तीन ही बल्लेबाजों के साथ जाऊंगा दोस्तों, क्योंकि आप देख सकते हैं विराट कोहली अनअवेलेबल दिखा रहे हैं और के एल राहुल भी अनअवेलेबल है। तो यानी दोस्तों इन दोनों को आराम दिया गया है, जिसकी वजह से ये दोनों अब इस मैच में नहीं खेलने वाले और ये पहले से ही आ, मतलब बताया जा चुका है। तो इसीलिए मुझे लगता है रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग के लिए मुझे नहीं लगता सूर्य कुमार यादव या फिर कोई तैयार होगा, तो इसीलिए ऋषभ पंत के चांसेस है दोस्तों ओपनिंग के लिए आने के। उसके बाद ऑलराउंडर्स की बात करें तो अक्षर पटेल को ऑफकोर्स मैं लूँगा, मरक्रम को भी मैं ऑफकोर्स इस टीम में रहने दूंगा और वेन पार्नेल को इस टीम में शामिल करूँगा। आ, तो यहाँ पे तीन ही ऑलराउंडर यहाँ पे मैं ले सकता हूँ। यहाँ पे मुझे एक और ऐसा लग रहा है कि आर अश्विन की जगह पे यहाँ पर एस एस अहमद का मुझे खेलते हुए नज़र आ सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। तो अब बात करते हैं गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी में मैं यहाँ पे दीपक चहर के साथ जाऊंगा, केशव महाराज के साथ भी जाऊंगा और अर्शदीप के साथ जाऊंगा। यहाँ पे तीन ही गेंदबाज मैं ले सकता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं दो कीपर ले चुका हूँ, तीन ऑलराउंडर ले चुका हूँ, तीन बैट्समैन ले चुका हूँ, तीन गेंदबाज ले चुका हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी हमारी टीम बन चुकी है और अच्छी खासी टीम के लिए अच्छे खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन की ज़रूरत होती है। तो नेक्स्ट पर क्लिक करके देख लेते हैं कि किसे हम कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। यहाँ पे मैं जाऊँगा ऑफकोर्स सूर्य कुमार यादव के साथ, क्योंकि इन पर अब ज़िम्मेदारी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि के एल राहुल और जहाँ तक है कि विराट कोहली मुझे खेलते नज़र नहीं आ रहे, तो ज़्यादा जिम्मेदारी का काम अब सूर्य कुमार यादव पे आ सकता है, तो इसलिए इनको कैप्टन बनाऊंगा। और क्विंटन डिकॉक जो पिछली मैच में काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में नज़र आए, इनको मैं वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर कर लेते हैं। सबसे पहले तो देख रहे हैं आप, मैंने दो कीपर को लिया है, क्विंटन डिकॉक के साथ साथ ऋषभ पंत को लूंगा, क्योंकि केएल राहुल नहीं खेल रहे तो यहाँ पे ओपनिंग के लिए किसी को ना आना पड़ने वाला है रोहित शर्मा के साथ, और तो यहाँ पे सूर्य कुमार यादव के चांसेस मुझे कम लग रहे हैं, तो यहाँ पे पंत की ज़रूर मुझे लगता है कि ओपनिंग के लिए आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, तो इसीलिए यहाँ पर पंत को भी लूँगा। रोहित शर्मा, डेविड मिलर और सूर्य कुमार यादव, ये तीन ही बल्लेबाज मैं इस टीम में लूँगा ताकि मेरे पास ऑलराउंडर में एक्स्ट्रा ऑप्शन बन सके। तो इसी तरह से मैंने वेन पार्नेल को यहाँ पे लिया है, अक्षर अक्षर पटेल को हम ड्रॉप नहीं कर सकते, एडम मार्करम को भी मैं ज़रूर इस टीम में शामिल करूंगा, क्योंकि अच्छी खासी बल्लेबाजी तो कर ही लेते, साथ ही साथ उनकी टीम को ज़रूरत पड़ती है तो वो अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो इसीलिए मैं इनको ज़रूर टीम में रखूँगा। उसके साथ साथ दीपक चहर को मैं ले रहा हूँ, अर्शदीप सिंह को ले रहा हूँ और केशव महाराज को भी ले रहा हूँ। तो यहाँ पे केशव महाराज को लेने का यही रीज़न है, गेंदबाजी तो वो अच्छी कर ही रहे, साथ ही साथ बल्लेबाजी भी उन्होंने पहली मैच में काफ़ी बढ़िया की थी, तो ये भी एक ऑलराउंडर के तौर पर मैं इनको देख रहा हूँ और इसीलिए इनको यहाँ पे शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो मैं सूर्य कुमार को कैप्टन और डीकॉक को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट फॉर्म में से गुजर रहे हैं दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बैटिंग कर सकते हैं, और डीकॉक तो आपको कीपिंग के भी एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फायदेमंद रहेगा दोस्तों। आप चाहे तो इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, आप चाहे तो इस टीम को स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए। अगर स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहे तो पहले एक ग्रैंड लीग जरूर लगा दीजिए, उसके बाद इसे आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनाई गई है। दूसरी टीम की बात करें तो यहाँ पे मैंने ऋषभ पंत को ड्रॉप कर दिया है, सिर्फ क्विंटन डिकॉक के साथ ही जाऊंगा। इसके बाद बैटिंग की बात करें तो रोहित शर्मा है, सूर्य कुमार यादव है, ये तो मेरे हर टीम में रहेंगे, डेविड मिलर भी मेरे हर टीम में रहेंगे। और चौथा यहाँ पे मुझे लगता है कि विराट कोहली और केएल राहुल, इनकी जगह पे किसी ना किसी को तो लेने ही वाले, तो श्रेयस अय्यर का चांसेस मुझे अब लग रहा है इनको ज़रूर ले सकते हैं, तो इसीलिए मैं यहाँ पर उनके साथ जाऊंगा, क्योंकि हर टीम में इनको ड्रॉप करना थोड़ा मुश्किल है और इनको अगर अपने टीम में जगह बनानी तो इनको अच्छा परफॉर्मेंस करना ही होगा। आज उनको काफ़ी बड़ा मौका है, तो मुझे लगता है ये भी खेल सकते हैं और अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ऑलराउंडर्स पर चलते तो यहाँ पर अक्षर पटेल है, मार्करम को भी मैं इस टीम में लूँगा, वेन पार्नेल को भी मैं इस टीम में शामिल करूँगा। आप यहाँ पे वेन पार्नेल की जगह पे अगर अश्विन को लेना चाहे तो अश्विन को भी ले सकते हैं, या फिर कोई और ऑप्शन अगर आप बैटिंग में या फिर गेंदबाजी में मतलब एक्स्ट्रा ऑप्शन लेना चाहे तो आप वेन पार्नेल की जगह पे ले सकते हैं, लेकिन वेन पार्नेल भी अच्छे गेंदबाज है और बैटिंग भी कर ले, कर सकते हैं, तो इसीलिए इनको मैं इस टीम में ज़रूर रहने दूंगा। गेंदबाजी की बात करें तो कगिसो रबाडा को मैं इस टीम में लूँगा, पिछली टीम में नहीं ले पाया था। हर्षल पटेल को भी पिछली टीम में नहीं ले पाया था, उनको भी जरूर ले लूँगा और दीपक चहर को इस टीम में रखूँगा। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज है जो कि अच्छा खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, जिससे आपको विकेटें लेके काफ़ी पॉइंट दिला सकते हैं। तो इसीलिए इस तरह से ये तीन गेंदबाज भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिए। अब हमारी टीम फिर से बन चुकी है दूसरी भी, और फिर से हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑफकोर्स रोहित शर्मा को इस टीम का मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही एडम मार्करम को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, जरूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू जरूर करेंगे, देखते हैं। सबसे पहले क्विंटन डिकॉक को मैंने इस टीम में लिया है एज विकेट कीपर। उसके बाद मेरे पास चार बल्लेबाज है, यहाँ पे रोहित शर्मा भी है मेरे पास, डेविड मिलर भी है, सूर्य कुमार यादव भी है, श्रेयस अय्यर को भी मैंने इस टीम में लिया हुआ है। यहाँ पे चार बल्लेबाज लिया है क्योंकि चारों अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेल सकते हैं, तो इसीलिए मैं इन चारों को एक साथ ले रहा हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो यहाँ पे वेन पार्नेल है, अक्षर पटेल है, एडम मार्करम है। यहाँ पे अक्षर पट वेन पार्नेल की जगह पे अगर आप टी बाउमा या फिर रोली रॉसो या फिर स्टीव स्टब्स को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है आज उनका भी परफॉर्मेंस अच्छा हो सकता है। इसके बाद अगर बात करें तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि तीन ऑलराउंडर वेन पार्नेल, अक्षर पटेल और एडम मार्करम को मैं ले रहा हूँ। गेंदबाजी की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं गेंदबाजी में दीपक चहर के साथ साथ कगिसो रबाडा को भी ले रहा हूँ, हर्षल पटेल को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ये भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, हालांकि अभी इतने अच्छे फॉर्म में नजर नहीं आ रहे, लेकिन ले सकते हैं दोस्तों। हो सकता है आज अगर अच्छा कर दे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करा के देंगे, इसीलिए मैं इस तरह से इन सबको इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छे खासे टीम बन चुके हैं। एक अच्छी टीम आपको ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ करना चाहिए, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहिए। इनफैक्ट आप इस टीम को दोनों लीगों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग भी लगा सकते हैं, आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो रोहित शर्मा को मैं इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा, शुरुआत में आएंगे आज, ये भी थोड़ा इन पर भी थोड़ा अतिरिक्त दबाव रहेगा दोस्तों, क्योंकि दो प्लेयर हमारे जो अच्छे फॉर्म से गुजर रहे हैं उनको खिलाया नहीं जा रहा है, तो रोहित शर्मा पे जिम्मेदारी का बढ़ने वाली है। तो इसीलिए रोहित शर्मा मुझे लगता है आज एक अच्छी पारी खेल सकते हैं, तो इनको कैप्टन और एडम मार्करम जो अच्छी बैटिंग तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ ज़रूरत पड़ने पर गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो इनको मैं वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों। फिर से कहूँगा इस टीम को आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज कर सकते हैं, और एक ही लीग लगाते हैं तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद चौथी भी टीम है आज के वीडियो में।
तो यहाँ पे तीसरी टीम की अगर बात करूँ तो यहाँ पे क्विंटन डिकॉक के साथ साथ मैं दिनेश कार्तिक को ले रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, लास्ट मैच में मैंने दिनेश कार्तिक को नहीं लिया था और वो भी ड्रीम टीम में थे दोस्तों। हालांकि उन्होंने सत्रह ही रन बनाए, लेकिन फिर भी वो ड्रीम टीम में थे क्योंकि उनसे अच्छा परफॉर्मेंस किसी और ने नहीं किया था। तो यहाँ पे दिनेश कार्तिक को भी इस टीम में मैं ज़रूर रखूँगा क्विंटन डिकॉक के साथ साथ। बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पर पांच बल्लेबाजों के साथ मैं इस टीम में जाऊँगा। रोहित शर्मा को ले रहा हूँ, सूर्य कुमार यादव को ले रहा हूँ, डेविड मिलर को ले रहा हूँ, रॉनी रॉसो को भी ले रहा हूँ। यहाँ पे टी बावुमा को नहीं ले रहा हूँ हालांकि, लेकिन टी स्टब्स को इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा, ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है। तो इस तरह से पांच बल्लेबाजों को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। और इसके बाद ऑलराउंडर पर चले तो यहाँ पे सिर्फ अक्षर पटेल को मैं ले सकता हूँ। एडम मर्क्रम को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है इस टीम से, क्योंकि मैं एक ही ऑलराउंडर ले सकता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी दो कीपर और पांच बल्लेबाजों को मैंने ले लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैं एनरिक नोर्जे को अभी तक नहीं ले पाया था, इनको ले लूँगा। हर्षल पटेल को ले रहा हूँ, केशव महाराज को ले रहा हूँ। आप यहाँ पे चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप हर्षल पटेल की जगह पे किसी और को लेना चाहे तो भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे हर्षल पटेल ज़्यादा बेटर ऑप्शन लग रहे हैं, तो क्योंकि अगर आप अर्शदीप को भी लेना चाहे तो भी ले सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी ये भी टीम बन चुकी है और इस टीम को भी नेक्स्ट पर क्लिक करके देखना है हमें कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कर लेते हैं नेक्स्ट पर क्लिक। और यहाँ पे मैं David Miller of course last match में हंड्रेड बना है तो काफ़ी अच्छे फॉर्म से गुजर रहे, तो मुझे लगता है इनको कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो वही अक्षर पटेल को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि दोस्तों ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग में आते हैं और अच्छे बड़े बड़े शॉट्स भी लगा सकते हैं। साथ ही साथ गेंदबाजी में विकेटें तो काफ़ी दिनों से मतलब अच्छे फॉर्म से गुजर रहे हैं और निकाल भी रहे हैं, तो इसीलिए इनको मैं इस टीम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दिनेश कार्तिक को मैंने ले लिया है, क्विंटन डिकॉक को भी मैंने इस टीम में ले लिया है एज अ विकेट कीपर। इसके बाद बैटिंग की बात करें तो पांच बल्लेबाजों को मैं इस टीम में लूंगा, Rohit Sharma, Rilee Rossouw, David Miller, Surya Kumar Yadav और टी टब्स को टब्स को मैं इस टीम में शामिल करता हूँ, क्योंकि रोली रॉसो और टी टब्स भी एक अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों, और हो सकता है आज के मैच में उनको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हो जाए और काफ़ी कम लोगों ने इन पर इनको अपने टीम में लिया है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो इसीलिए ये दो बैट्समैन मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पे खिलाए हैं और इसकी वजह से ऑफकोर्स मेरे पास ऑलराउंडर में एक ही ऑलराउंडर मैं ले पाया हूँ और वो मैंने लिया है अक्षर पटेल के रूप में। उसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर हर्षल पटेल है, केशव महाराज है, एनरिक नोर्जे को भी मैंने इस टीम में ले लिया। तो कुल मिला के थोड़ी अलग टीम है, थोड़ी हटके टीम है, क्योंकि यहाँ पर बल्लेबाजी पर ज़्यादा जोर दे रहा हूँ मैं, क्योंकि आ, हो सकता है ये सब बल्लेबाज अगर अच्छा खेल जाए तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं आप। इसीलिए मैंने थोड़ा हटके सोचकर ये टीम बनाई है।
जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। हालांकि मैं इस टीम को आपको स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर आपको इस टीम को यूज़ करना है और काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप इस टीम से ग्रैंड लीग जीतने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, तो ज़रूर आप इस तरह से टीम लगा सकते हैं। वही कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो डेविड मिलर जिन्होंने लास्ट मैच में हंड्रेड बनाई थी उनको कैप्टन, और अक्षर पटेल जो ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छी कर सकते हैं, तो इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बनी है, इसे भी क्लोज कर लेते, सेव कर लेते। और चौथी जो टीम मैंने आज बताया बनाई है उसे भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वो भी काफ़ी बढ़िया टीम बनी है। चौथी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे कीपिंग में मैं सिर्फ क्विंटन डिकॉक के साथ ही जाना चाहता हूँ, इस बार किसी को नहीं लेना चाहता। बैटिंग की बात करें तो रोहित शर्मा को मैं लूँगा, सूर्य कुमार यादव को लूँगा और डेविड मिलर को लूँगा। इन तीनों में से किसी को भी छोड़ना काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है, तो इसीलिए मैं इन तीनों को ज़रूर इस टीम में रखूँगा। अगर आप चाहे तो यहाँ पर अगर कुछ चेंजेस ही करना चाहे तो यहाँ पे आप टी बाउमा को मैंने अभी तक कहीं भी नहीं लिया, तो उनको ट्राई करना हो तो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि उनको ट्राई करना चाहिए। ये और आर अश्विन, इन दोनों को मैं नहीं ट्राई करने वाला, फिर भी अगर आप लेना चाहें तो ज़रूर ले सकते हैं। अभी फ़िलहाल ऑलराउंडर पर चलते तो अक्षर पटेल और एडम मार्करम को मैं दोनों को ले ले रहा हूँ। अगर फिर भी यहाँ पे भी अगर आप आर अश्विन को लेना चाहें तो यहाँ पे दे सकते हैं, लेकिन दोस्तों इनका रोल मुझे इंडियन टीम में थोड़ा अलग लग रहा है। इनको विकेट लेने के लिए नहीं लिया जा रहा है, इन्हें सिर्फ रन रोकने के लिए लिया जा रहा है, तो इसीलिए मुझे लगता नहीं कि इनको टीम में लेना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। फिर भी अगर आप लेना चाहें तो आप ज़रूर ले सकते हैं। इसके अलावा मैंने ऑलरेडी बता भी दिया है, फिर से बता दूं, अक्षर पटेल और मार्करम के साथ ही मैं जा रहा हूं इस टीम में। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैं पाँच गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, पाँच गेंदबाज है कगिसो रबाडा, एनरिक नोजे, दीपक चहर, हाँ, केशव महाराज और अर्शदीप सिंह। इस तरह से पांच गेंदबाजों को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। यहाँ पे भी मैं मुझे लगता है एक आध चेंज हो सकता है, मोहम्मद सिराज की एंट्री हो सकती है आज के मैच में, लेकिन फिर भी मैं इन पांचों के साथ ही जाऊंगा। अगर आप चाहे तो लुंगी इंगिडी को अगर यहाँ पे लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन किसे ड्रॉप करेंगे? अगर आप लेना ही चाहते हैं तो आप एनरिक नोजे को ड्रॉप कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बनी है और काफ़ी हटके लग रहे हैं। फिर से हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अर्शदीप सिंह के साथ जा रहा हूँ एज अ कैप्टन और मरक्रम के साथ जा रहा हूँ एज अ वाइस कैप्टन, क्योंकि दोस्तों अब पहले सबसे पहले तो आपको टीम प्रीव्यू करा के दिखा देता हूँ और इसका रीज़न भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। यहाँ पे अगर बात करें तो सबसे पहले कीपिंग की, तो मैं यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को ले रहा हूँ। अगर बात करें बैटिंग की तो यहाँ पर रोहित शर्मा है मेरे पास, डेविड मिलर है मेरे पास, सूर्य कुमार यादव है। इन तीनों में से किसी को भी ड्रॉप करना मतलब थोड़ा मुश्किल है, तो इसीलिए ये तीन बल्लेबाज लूँगा। अगर बात करें तो अक्षर पटेल और मरक्रम है मेरी जो ऑलराउंडर की पोजीशन संभालने के लिए। गेंदबाजी की बात करें तो पांच गेंदबाज है मेरे पास, दीपक चहर है, केशव महाराज है, कगिसो रबाडा है, एनरिक नोजे है और अर्शदीप सिंह है। तो इस तरह से पांच गेंदबाजों को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, यानी गेंदबाजी में कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस कर ले आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाला। हाँ, अगर फिर भी आप एनरिक नोर्जे के जगह पे लुंगी इंगिडी को लेना चाहे तो उनको ले सकते हैं, और भी कोई अगर आपको चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है काफ़ी अच्छी टीम है। और फिर से कहूँगा इस टीम को भी आपको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि थोड़ी रिस्की टीम है तो और काफ़ी मतलब फ़ायदा करा के दे सकते हैं। ग्रैंड लीग में आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकती है, तो इसीलिए इस टीम को भी आपको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है। अगर चाहे तो देख सकते हैं मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन अर्शदीप सिंह को कैप्टन और मरक्रम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे केशव महाराज को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, दीपक चहर को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अर्शदीप को कैप्टन बनाने के पीछे रीज़न यही दोस्तों, पहले ही मैच में आपको याद होगा कि आते ही उन्होंने दो ओवरों में तीन विकेट ले लिए थे। अगर इस बार भी अगर वो फिर से तीन विकेट ले लेते, डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी कर लेते, तो तीन दो तीन विकेट मिलना मतलब मुझे लगता है हो सकता है। तो ये तीन विकेट अगर ले लेते तो आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए मैं इनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। तो एडम मरकम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। ये भी अच्छे खासे बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी भी कर लेते हैं, तो ये आपको एक प्लस पॉइंट साबित होता है, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे वाइस कैप्टन के तौर पर दीपक चहर को, केशव महाराज को भी लगा सकते हैं, लेकिन रबाडा को मत लगाइएगा। मुझे लगता नहीं रबाडा का परफॉर्मेंस इतना अच्छा हो सकता है कि उन्हें कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाया जाए। दीपक चहर और केशव महाराज में से एक को ज़रूर आप बना सकते हैं, क्योंकि इनको दोनों को बैटिंग भी अच्छी आ जाती है और गेंदबाजी तो वो अच्छी कर ही लेते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप वाइस कैप्टन आप ज़रूर बना सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं मरक्रम के साथ जा रहा हूँ, तो आप उनके साथ जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है। ऑफकोर्स फिर से कहूँगा इस टीम को सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है आपको, ये ग्रैंड लीग जिता भी सकती है, फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा सकती है। इसीलिए इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं करना है, क्योंकि काफ़ी रिस्की हो सकती है स्मॉल लीग के लिए। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है, इसे भी अभी क्लोज कर लेते, सेव कर लेते। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है इन चारों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है, तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे हर टीम में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, तो इसीलिए ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। I hope आपको सभी को मेरी ये चारों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना ना भूलिए, और साथ ही साथ चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए, ताकि इसी तरह के वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। और साथ ही साथ फिर से बता दें दोस्तों कि मैं मेरे पिछले वीडियो जाके देख सकते हैं, अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं, इतने बुरे भी नहीं जा रहे कि आप भरोसा ना कर सके। और साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। साथ ही साथ कैप कोई और भी अपडेट रहती है तो वो भी आपको मैं बता सकता हूँ। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है दोस्तों, तो ज़रूर कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।